बहुत बहुत धन्यवाद मानेनी अध्यक जी देश को धोका देकर देश की जनता के पैसे को किस प्रकार लूटा गया एक व्यक्ति विसेश के द्वारा सरकार के मुखिया के साथ मिलकर इस महत्मुन मुदे पर आपने चर्चा करने के लिए मुझे मुखा दिया सबसे पहले तो मैं संजीव जहाजी का जो प्रस्ताव है मैं उसका समर्थन करता हूँ और जिस तरीके से एक एक तथ्य को सदन के सामने बहुत खुपसूरती के साथ उन्होंने रखा निश्चित तोर पर इसी तरह की सारगर्वित चर्चा सदन में होनी चाहिए तथ्यों के साथ होनी चाहिए उसका स्टेंडर्ड सदन का बढ़ जाता है तो मैं संजीव भाई को इसके लिए बढ़ाई देता हूँ मुझे याद आता है मानिय अधिक जी आपके स्वीकृती से यहां की एक कमेटी जम्मू कास्मीर लद्दाक के लिए गई थी घुमने के लिए कुछ मुतों पे रिसर्च करने के लिए और उस कमेटी में मैं भी एक सदस्य के तोर पे गया हर 200-300 मीटर की दूरी पे हमारी गाड़ी रोक के विदायकों को गाड़ी से नीचे उतारके गाड़ी जांच कराई जाती थी मैं इस होतरा था कि एक तरब तो हम स्टेट गैस्ट के रूप में आये हुए और विदायकों को भी गाड़ी से उतारके गाड़ी जांच कराई जा रही है ऐसा क्यों है लेकिन फिर मैंने सोचा कि यह सुरक्षा का सवाल है जम्मू कास्मीर एक सेंसिटिव प्लेस है इस्टेट है तो कोई दिक्कत नहीं है लेकिन मुझे दुख इस बात का है कि जब यह पुलवामा हुआ तब तीन सो साड़े तीन सो किलो आर्डी एक से लेके गाड़ी हमारे सेनिकों की काफिले की गाड़ियों से टकरा के चालिस से ज़्यादा सेनिकों को मार देती है और वो जाच एजनसियां जो पूरे देश की विपकसी पार्टियों के खिलाब जूटे मुकदमे दर्ज करके उनको जेल में डालने का काम कर रही हैं वो सारी जाच एजनसी पुलमामा वाले मुद्धे पर फेल क्यों है केंद्र सरकार को कम से कम इस बात का खुलासा तो कर देना चाहिए कि वो तीन सो साड़े तीन सो किलो आर्डी एक्स कौन लेकर आया उस गाड़ी को वहां तक किस न दोर पर समझाता है देश की जनता ने जिनको दूसरी बार प्रणान मंतरी बनाया अपना इतना प्यार दिया आज वो देश की जनता क्या महसूस करती है ये बात मैं एक सेर के मादम से समझाने की कोशिस करता हूं कि जनता क्या महसूस कर रही है जनता महसूस कर रही है कि मु पुझे सिक्वा नहीं तेरी बेवफाई का गिला तो तब हो जो तुने किसी से निभाई हो। जिस जनता ने पहली बार जिताया फिर दोबारा जिताया उसी जनता के पैसे को जो बैंकों के इंदर जमा था इंसरेंस कंपनी के इंदर जमा था उन कंपनियों ने जब अडानी जी को वो लोन देने से इंकार किया जास Тоइस बात की भी होनी चाहिए, उन बेंक के उच अधिकारियों को, इंसरेंस कंपनी के उच अधिकारियों को कहा से फोन आया और किस ने फोन किया, की ये अडानी जी को लोन आपको देना होगा तो जनता के पैसे को लूट कर रातो रात दुनिया के दूसरे और तीसरे नंबर पर पहुचने वाले ये कभी मेहनत से संभव नहीं है आज तक आप और दुनिया का इतियास उठा के देख लो पूरे दुनिया में एक भी उद्योगपती ऐसा नहीं मिलेगा मैं केवल भारत की बात नहीं कर रहा हूँ पूरे दुनिया के अंदर एक उद्योगपती ऐसा नहीं मिलेगा जितने इतनी तेजी से इतनी तरक्की की हो बेसिकली तरक्की हुई हो तो वो साइद देश की तरक्की भी साथ में हो जाती दिखती तरक्की दिखाने का फरजी वाड़ा हुआ ये मुझे इसमें एक घटना याद आ रही है और वो घटना साइद आपको पसंद आएगी आपने सुनी भी होगी सती घटना है एक कथा बाचक थे अपने आपको संत के रूप में पूरे देश में नहीं पुरे दुनिया में फुजवाते थे उनके यहाँ एक बार एक वैपारी गए और उन्होंने कहा कि मुझे संती जी से मिलना है तो संती जी के जो मीडियेटर थे उन्होंने कहा वही ऐसे संती जी नहीं मिल सकते उन पे टाइम नहीं है पहले अपॉइंट में लेना पड़ता है तो उन्होंने का अच्छा ठीक है नहीं मिलते कोई बात भी मेरी तरफ से ये 10,000 रुपे का चंदा है ये उनको दे देना और बता देना जी वो चंदा दे कर गए दूसरी बार फिर वो संत जी के महां गए आसरम में दूसरी बार फिर उन्होंने कहा मुझे संत जी से मिलना है उन्होंने का भी ऐसे नहीं मिलते हैं आपको पिछली बार भी समझाया था तो उन्होंने का ऐसा करना ये 10,000 रुपे चंदा है मेरी तरफ से संत जी के लिए तो ये उनको दे देना उनको जब दिया तो उन संत जी ने जिनका नाम ऐसी से सुरू होता है उन्होंने का वह ये कौन व्यक्ती है इसको बुलाओ अब वो महा गए और बहुत अच्छे से संत जी उनसे मिले मिलने के बाद उन्होंने कहा कि मैं तो इसलिए आपके पास आया था मैं चाहता हूँ एक बार आप मेरे घर पे आके खाना खाए संती जी ने उनकी बात मान ली उनका खाना के दावत सुईकार की और वो उनके घर पे गए संती जी को पता नहीं था किजिस बंगले में वो थे रहते थे वो बंगला किराय पर था उन्होंने उन्स संती को कहा कि ये मेरा बंगला और मेरे ऐसे-से फणा-फणा बिजनिस है और बहुत अच्छी तरक्की हो रही है उन्हें पूछा कि भी इतना ये कैसे आपने इंवेस्टमेंट कहां से हुआ कि मैं लोगों से पैसा लेता हूँ और उनको 5% ब्याज दे देता हूँ हर महीने दे देता हूँ संतिजी ने का तो ठीक है ऐसा करो 10 करोड रुपे मेरे भी लगा दो 5% मुझे भी दे देना और इस तरह उनके 10 करोड रुपे लेते ही वो मकान खाली करके रफू चकर हो गए आज हमारे देश के साथ बिलकुल उसी तरह की चिटिंग उसी तरीके से हो रही है फरजी सेल कमपनियां बनाई गई और उन कमपनियों के माद्दम से अपने ही सेरों को खरीद परोग करके उनकी कीमत मेल्यू मार्किट में बढ़ाई गई ताकि जनता चलावे में आकर अपना पैसा उन कमपनियों में लगाए इस तरीके से पूरे देश के साथ छल करने का काम पूरे देश के साथ गदारी करने का काम केवल अडानी जी ने नहीं किया है बलकि जिनके प्लेन में बैटके वो अनेको बार अनेको देसों में गए अनेको देसों की सरकार को बाद दे किया उनको उन्हेंने कॉंट्रेक्ट देने के लिए वो इसके अंदर सामिल है और मैं ये सोच रहा था कि जब देश की बात आए तो कम से कम ऐसे मुद्दे पर तो हमारी विपक्स जो यहां विपक्स में है लेकिन पूरे देश में बहुत सारे राज्यों में सत्ता में है केंदर केंदर पूरे भूमत से जो पार्टी सत्ता में है वो पार्टी अडानी जी के लूट के उपर चर्चा में इतना विरोध आखिर क्यों कर रही है ये विरोद केवल अडानी की उपर चर्चा का नहीं है बलकि ये विरोद इसलिए है ताकि ये सच कहीं सामने ना जाए जो इनके मुखिया हैं वो इस सारे चिटिंग और फोरजरी में लूट में सामिल है और यही कारण है पुरे देश का विपक से एक जुठो कर संसद के अंदर बार बार कहरा जेपीसी का गठन करो ताकि जेपीसी चार्च करके सच को सामने लाके रखे आईना आईने में साफ साफ तस्वीर होनी चाहिए कि आखिर ये लूट किसने की है इसमें कौन सामिल है और मुझे तो इस बात का भी दुख है हमारे अन्ना हजारे जी जो इस तरह के मुद्व पर अक्सर भूकर ताल पे बैठ जाया करते थे मैं देख रहूं जब से सरकार सत्ता में केंदर केंदर आईए करीम नो साल होने को है तब से वो बिल्कुल चुपी साथ गए उनकी भी एक बार जाच करो बिमार उमार तो नहीं है कम से कम उनसे कहो कि भई इस मुद्व पर भी भूकर ताल पे बैठ जाओ हमारी सरकार के बारे में तो बार बार जाच की बात करते हो बार बार बोलते हो हैं लेकिन मैं पूछना चाहता हूँ जो ब्लैक मनी भारत में वापस लाने की बात थी वो वापस नहीं है उस पर वो चुप क्या है देश के अंदर लगाता है देश के संसादमों को लोटा जा रहा है दोहन किया जा रहा है S.E.Z. सेज के नाम पर जैसा कि संजीव भाई ने बता ए बिना किसी पैसे के आएक रुपे पर उनको इतनी बड़ी जमीन दे दी गई बात्यूद्योग पत्यों को 8000 और 6000 रुपे बीटर के इसाब से दी गई तो इस तरह कि जो लूट देश के साथ हो रही है ऐसे मुद्धों पर ऐसे लूट क्यों है कहीं ऐसा तो नहीं सारका साड़ा स्रेडिनतर में इस तरह को लूट सामिल है जो केंदरिमाज सत्ता में बैठे इसलिए वो जेपीसी का गठन नहीं होने दे रहे इसलिए विपक्स को बोलने नहीं दे रहे सारी जांच एजन्सियों को पूरे विपक्स के खलाप लगा दिया है मैं जानना चाहता हूँ क्या देश की लूट के बारे में हमारी जांच एजन्सिया कोई जांच करेंगी या नहीं करेंगी ये भी स्पश्ट होना चाहिए क्या CBI, NIA, ED जांच नहीं होगी पूरा विपक्स लिखे दे राकिर्स की जांच क्यों नहीं हो रही है मानिया जांच जी इस तरह की लूट जादे दिन चलने वाली नहीं है देश के लोग पहले भी आजादी की लड़ाई लड़ी गई मुझे लगता है आजादी की लड़ाई की जरुरत है और इसमें कुर्बाने देने की जरुरत है अगर सहीद बगासिंग या उनके साथे ने कुर्बानी दी तो मैं आज इस सदन के सामने कह रहा हूँ अगर इसमें हम अपने जान की कुर्बानी देनी पड़ी हम देने के लिए तैयार हैं पर हम इस लड़ाई को लड़ेंगे और हम इस लड़ाई को जितेंगे आपने मुझे बोलने का मुका दिया बहुत बहुत धन्यवाद